नाम और काम की चिट भेजिए अंदर भेजो अब तो बधाई दे सकता हो ना मुबारक हो हम अजनमियों से हाथ नहीं मिलाते दिल मिलता है तो हाथ मिलाना अच्छा लगता है और मुझे खड़े रहकर बात करना अच्छा नहीं लगता कलेक्टर साहब मेहमान को अगर बैठने के लिए नहीं कहा गया तो मैं खुद बैठ जाता हूँ यहां हम उन लोग बिठाते हैं जो बुलाय जाते हैं जो सिर्फ सलाम करने आते हैं उन्हें वहां बिठाया जाता है मेरा नाम गंगाधर चौधरी है और हमारा नाम राजपाल चौहान है मैं यहां के मशहूर चौधरी खांदान से तालुक रखता हूँ और हमारा खांदानी सिलसला अजमेर के मशूर पित्रा चौहन से मिल जाए मैं शिकारफुर का सबसे बड़ा जमीदार हूँ राजिस्तान में हमारी भी जमीनात है और तुम्हारी हैसियत के जमीनदार हर सुबह हमें सलाम करने हमारी हवेली पर आते रहते हैं कलेक्टर साहब आप जैसे बहुत से कलेक्टर यहां आए भी और चले भी गए मेरा मतलब है कि समझ गए हम तुहारा मतलब हम वो कलेक्टर नहीं जिनका फूग मार कर तबादला किया जा सकता है कलेक्टरी तो हम शौक से करते हैं रोजी रोटी की लिए नहीं दिल्ली तक बात महशूर है कि राजपाल जुहान के हाथ पर तंबाको का पाइप और जेब में अस्तीफा रहता है जिस रोज हम इस कुर्सी बैट कर इंसाफ नहीं कर सकेंगे उस रोज हम इस कुर्सी को छोड़ देंगे समझ गए चौदरी अच्छे एज़थ की है तुमने मेरी नोकरों के सामने नोकर पालना है तो मालिक बनना सीखो जमिनदारी करनी है तो जमीनदारों से दिल पैदा करो खरीब और मजदूर से लड़ने वाला ना मालिक होता है और नाहीं जमिनदार इस दफ्तर में हमारा पहला दिन है इसलिए हम तुम्हारे गुनाहों का हिसाब आज नहीं फिर कभी मांगेंगे रामू जी हुजूर अब तुम लोग चौदी साथ शिकार पूर लोट जाओ अब तो जमीनदार जी हमको जीने नहीं देंगे हुजूर अब तुम्हें कुछ नहीं होगा चौदी साथ जान चुके हैं कि हम कलेक्टरी नहीं कुछ और भी हैं वैसे इस दफ्तर के ही नहीं हमारे घर के दर्वाजे भी तुम्हाई लिए हमेशा खुले रहेंगे जोजूर चौदी साथ इने अपने साथ शिकार पूर ले जाईए मुझे तुम्हारी नसीहत याद रहेगी कलेक्टर साथ चौदी नसीहती नहीं ये मुलाकात भी याद रखना जरूर